हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं Vivo Y21 mobile में ऐप में fingerprint lock कैसे लगाया जाता है। अगर आप लोगों को पता नहीं है कि ऐप में fingerprint lock कैसे लगाया जाता है तो इस video को आप देख सकते हो। 100% दोस्तों आप गारंटी के साथ ऐप में fingerprint lock लगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों video को कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारे पास Vivo Y21 mobile। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये 2-3 मिनट का ज़रूर video हो जाएगा। अगर आपने इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लिया तो मैं गारंटी लेता हूं आपको यूट्यूब पर दूसरा video देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आप लोगों को करना क्या होगा, मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों सिक्योरिटी का दोस्तों ऑप्शन आप लोगों के मोबाइल में देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर दोस्तों देखिए प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा, तो इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपने प्राइवेसी वाला पासवर्ड पहले से ही बना के रखा है तो दोस्तों पासवर्ड डालेंगे, अगर आपने नहीं बनाया है तो प्लीज़ आप यहाँ से बना लीजिए। तो दोस्तों मैंने ऑलरेडी पहले से ही बना के रखा है, तो दोस्तों मैं पासवर्ड यहाँ से फटाफट अपना डाल देता हूँ। डालने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐप इनक्रिप्शन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप लोगों को दोस्तों क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी, जितनी भी एप्लीकेशन आप लोगों के मोबाइल में इंस्टॉल हैं। तो दोस्तों जिस एप्लीकेशन में आप लोगों को fingerprint lock लगाना है वो आप एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं एग्जांपल के लिए दोस्तों फेसबुक में लगा के दिखाऊंगा। उसके सामने टिक है, टिक को इनेबल करेंगे। इनेबल करने के बाद आप बैक कर दीजिए, एक बार और बैक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए fingerprint का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को दोस्तों क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए fingerprint pattern, fingerprint pin और fingerprint पासवर्ड, तो जो आप रखना चाहते हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने पिन सेलेक्ट किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक पिन बनाना होगा, तो दोस्तों मैं पच्चीस पच्चीस दो बार बना लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद दोबारा वही पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद कंफर्म कर देंगे। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस होगा आप लोगों के सामने। अब दोस्तों डन कर देंगे। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए फिंगर बता रहा है किस प्रकार से आप लोगों को मोबाइल में लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए स्टार्ट का दोस्तों ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस पर टिक लगा देंगे और एग्री कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को सही तरीके से फिंगर लगाना है। सही तरीका क्या है, आप चारों तरफ से दोस्तों घुमा घुमा के जो है आप लगा दीजिए। इससे क्या होगा, अगर किसी भी एंगल से अपना अंगूठा अगर मोबाइल में आप लगाओगे तुरंत दोस्तों जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद डन का ऑप्शन आएगा, डन के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा, तो दोस्तों इस टिक को आप लोगों को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों जो आपने प्राइवेसी वाला पासवर्ड बनाया है वो दोस्तों पासवर्ड एक बार यहाँ से कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद ये सक्सेसफुली सेटिंग हो चुकी है। अब दोस्तों ऐप में fingerprint lock लग चुका है। मैं आप लोगों को बैक करके दिखा देता हूँ। बैक किया, उसके बाद दोस्तों मैंने fingerprint जो है फेसबुक में लगाया था, फेसबुक को ओपन किया तो दोस्तों यहाँ पर देखिए fingerprint मांग रहा है और जैसे ही दोस्तों मैं फिंगर लगाऊंगा मोबाइल में तुरंत दोस्तों फेसबुक ऐप ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप Vivo Y21 mobile में ऐप में fingerprint लॉक लगा सकते हो बड़ी ही आसान तरीके से।